पुल्वामा के शहीदों को आज दी जाएगी आखरी विदाई हमले में मरने वाले जवानों की संख्या बढ़कर 46 हुई शहीदों के अंतिम संसकार में शामिल होंगे मुख्य मंत्री, केंद्री मंत्री और सांसद पुल्वामा हमले पर दिल्ली में सरवदलिय बैठक खत्म ग्रह मंत्री राजनात सिंग ने कहा आतंकवाद के खिलाफ सब लोग एक जुट गुलाम नभी आजाद बोले आतंकवाद के खात्मे को लेकर कॉंग्रेस का सरकार को पूरा समर्थन पुल्वामा हमले के खिलाफ जम्मू में बंद के दोरान हिंसा और आगजली के बाद कर्फ्यू लगाया गया डियाईजी समय 40 जखमी हमले की जगह दोबारा पहुची एनाईए की टीम साथ संदिक्दों को हिरासत में लिया पाकिस्तान से लोटे भारत के उच्चायुक अजे बिसारिया विदेश मंत्राले पहुचे अधिकारियों के साथ बैठक शुरू पाकिस्तान ने भारत के डिप्टी हाई कमिशनर को तलब किया महराष्ट की यवत्माल में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा आतंग के सरपरस्तों को सजा जरूर मिलेगी शहीदों का बलिदान बेकार नहीं जाएगा लॉंच के अगले ही दिन वन्दे भारत एक्स्प्रेस में खराबी आई दिल्ली आते समय तकनीकी खराबी के चलते टुंडला में ट्रेन रुकी ट्रेन में सवार लोगों को दो ट्रेनों से दिल्ली भेजा गया नौ दिनों से चल रहा गुर्जर आरक्षन आंदोलन खत्म किरोडी सिंग बैंसला ने आंदोलन खत्म होने की घोशना की लोगसभा चुनाव से पहले योगी सरकार ने बाई जिलों के डियम बदले 64 आईयस अफसरों का भी ट्रांसफर किया और अमेरिकी राष्टपति डोनल्ड ट्रंप ने अमेरिका में इमर्जनसी लागू की मेक्सिको बॉर्डर पर दीवार के मकसद से इमर्जनसी लगाई